नमस्कार, ATOZDISHES Usha korjani में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज आपके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ एकदम झटपट से बनने वाली राइस थाली की रेसिपी। ये एक ऐसी थाली है जिसे आप 30 मिनट में बनाकर तैयार करेंगे। घर पे पड़े मसालों से ही आप एकदम बढ़िया सी सिंपल स्वादिष्ट थाली बनाएंगे, जिसे बनाने में कम समय और खाने में मज़ा आ जाएगा। इसमें आपको सलाद से लेकर रायते तक, रायते से लेकर दाल चावल तक सारी भरपूर एक थाली मिलेगी और बहुत ही मज़ेदार, बच्चों से लेकर बड़ों तक को पसंद आएगी। और आप अगर वर्किंग वुमन हैं तो इस थाली को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और इसमें आज मैं आपको कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स भी बताने वाली हूँ, तो चलिए बनाना हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर ली अरहर की दाल यानी तुअर की दाल। ये 2 कप मैंने लिए, ग्राम में देखने जाएंगे तो 200 ग्राम है। इसे मैंने पानी से अच्छे से धो लिया था 2 से 3 बार और 15 मिनट तक भिगो के रख दिया था। अब हम गैस के ऊपर एक कुकर रख देंगे और इसके अंदर ये जो दाल हमने 15 मिनट तक भिगो के रखी थी, ये दाल को हम डाल देंगे। इस तरह से देख सकते हैं मैंने ये दाल को डाल दिया।
तो यहाँ पर आप देख
और उसके बाद मैंने यहाँ पर लिए है 6 आलू। ग्राम में देखने जाएंगे तो ये 400 ग्राम है। इन सभी आलू को हम छील लेंगे, इसे हमें ट-, काटना नहीं है, सिर्फ छीलना है। तो आप देख सकते हैं मैंने ये 6 के 6 आलू छील लिए हैं। अब इसे हम 2 से 3 पानी से अच्छे से धो लेंगे, यानी कि वॉश कर लेंगे। तो देखिए हाथ में से इस तरह से थोड़े-थोड़े मसलते जाइए और 2 से 3 पानी से अच्छे से धो लीजिए। उसके बाद ये आलू को हम ये दाल के साथ ही डाल देंगे। तो यहाँ पर इसे मैंने डाल दिया और इसी के साथ इसमें मैं 2 ग्लास पानी डाल रही हूँ। फिर मैं डाल रही हूँ आधी चम्मच नमक और आधी चम्मच हल्दी पाउडर और 1 चम्मच जितना तो यहाँ पर मैंने तेल भी डाल दिया है।
तेल।
अब अच्छे से मिला लेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने दाल के साथ ही आलू डाल दिए, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि हम झटपट वाली थाली बना रहे हैं, तो इस तरह से डाल देंगे तो आपके आसानी से बन जाएंगे। अब हम कुकर का ढक्कन दे देंगे और हम गैस को ऑन करके करीब इसे हम 3 सीटी आने तक पकाएंगे। तो जब तक इसमें सीटी लग रही है हम चावल बना लेते हैं। तो उसके लिए मैंने 2 कप चावल लिए हैं। तो देखिए आप इस तरह से कोई भी चावल ले सकते हैं, छोटे बड़े या बासमती। अब इसे हम 2 से 3 पानी से अच्छे से धो लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे अच्छे से एक बार पानी डाल दिया, इसी तरह से 2 से 3 बार और धो लूँगी। तो उसके बाद मैंने यहाँ पर ले लिया एक कुकर, इसे हम गैस के ऊपर रखेंगे और इसमें मैं डालूँगी 3 कप पानी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखा देती हूँ मैंने किस कप से डाला है। देखिए इस कप से मैंने 3 कप पानी डाले हैं। अब ये जो चावल है इसके अंदर हम डाल देंगे और डालने के बाद इसके अंदर मैं डालूंगी आधी चम्मच नमक। आप अपने स्वाद के अनुसार भी डाल सकते हैं और अच्छे से मिला लेंगे। तो यहाँ पर मैंने इसे मिला लिया है और मिलाने के बाद कुकर का ढक्कन दे देंगे और इसे 2 सीटी आने तक हम पका लेंगे। तो यहाँ पर मैं देख सकते हैं दो सीटी आ चुकी है और ये हमारे जो चावल है अच्छे से पककर तैयार है। तो अब इसे हम साइड में रख देंगे और यहाँ पर इसे भी तीन सीटी आ चुकी है दाल को। तो अब हम कुकर का ढक्कन खोल लेंगे और हम अब पहले आलू को निकाल लेंगे। तो देखिए आलू अच्छे से गल चुके हैं, मैं इस तरह से डाल रही हूँ तो ये अच्छे से निकल रहे हैं। तो इस तरह से मैं सारे प्लेट में ये आलू को निकाल लूँगी और इस तरह से करने से आपका बहुत ही आसानी से काम हो जाएगा। तो ये आप देख सकते हैं मैंने आलू निकाल लिए है।
और ये जो हमारी दाल।
दाल है इसे हम करछी की मदद से थोड़ा थोड़ा दबा लेंगे। आप इसे झेलने की मदद से भी कर सकते हैं, पर ज़्यादा नहीं करना है। तो इस तरह से मैंने इसे कर लिया। अब इसके अंदर मैं डालूँगी दो ग्लास पानी और इसे अच्छे से हम मिला लेंगे। तो यहाँ पर अगर आपको ज़्यादा लाइट पसंद है दाल तो आप आधा ग्लास और भी पानी डाल सकते हैं, पर मुझे इतनी ही पसंद है। अभी इसे हमें तड़का लगाना है, तो तड़का हम अभी नहीं लगाएंगे, हम आलू की सब्ज़ी बनाएंगे तो उसमें से ही तड़का इसमें निकाल लेंगे। तो अभी इसे हम साइड में रख देंगे और इसके लिए आलू की सब्ज़ी के लिए मैंने कढ़ाई रख दी है और इसमें मैं डालूँगी तीन चम्मच तेल और इसके लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं कुछ तड़के के लिए सब्जियाँ, ये बारीक कटा हुआ प्याज, हरा धनिया, कड़ी पत्ते, बारीक कटी हरी मिर्ची और टमाटर। अब हमारा तेल जो है वो गर्म होना शुरू हो चुका है और ये जो सारे मसाले आज इसमें हम इस्तेमाल करने वाले, देखिए घर पे पड़े सामान से ये बन जाएगी और ये हींग ले ली है। तो चलिए अब हम बनाना शुरू करते हैं। तो इसके अंदर मैं डालूंगी आधी चम्मच राई और आधी चम्मच जीरा, इसी के साथ एक चौथाई चम्मच जितनी हींग डालूंगी। और ये मैंने दो प्याज लिए थे, एकदम बारीक काट लिया था, इसे भी हम डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने प्याज डाल दिया है। अब लगातार चलाते हुए इसे हम दो से तीन मिनट तक पकाएंगे। तो इस तरह से यहाँ पर दो से तीन मिनट हो चुके हैं। अब इसके अंदर मैं डालूंगी दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च और सात से आठ मैं कड़ी पत्ते डाल रही हूँ और अच्छे से और मिलाएंगे और दो मिनट तक पकाएंगे इसे और। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दो मिनट हो चुके हैं। तो अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ टमाटर, ये मैंने तीन लिए थे उसे टुकड़ों में काट लिया था, तो ये भी डाल देंगे और अच्छे से मिलाएंगे एक बार इस तरह से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे मिला लिया है और मिलाने के बाद अब इसके अंदर हम सारे मसाले डालेंगे। तो सबसे पहले मैं डाल रही हूँ आधी चम्मच नमक। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार भी डाल सकते हैं। इसी के साथ मैं डाल रही हूँ हल्दी पाउडर आधी चम्मच, लाल मिर्च पाउडर आधी चम्मच, धनिया पाउडर आधी चम्मच। अब अच्छे से मिलाते जाएंगे और सारे मसाले और टमाटर को हम दो से तीन मिनट तक पकाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से मैं मिलाती जा रही हूँ और बीच-बीच में आप क्या करें, ये टमाटर जो है उसे करछी की मदद से दबाते भी जाए ताकि आसानी से ये पक जाए। तो यहाँ पर हमारा जो ये तड़का है वो तैयार है।
तो यहाँ पर इसमें आधी कड़छी जितना हम ये दाल में डाल देंगे इस तरह से। तो देखिए इस तरह से आपका तड़का और सब्जी दोनों एक साथ ही बनकर तैयार होगी। तो ये आधी कड़छी जितना डाल दिया और अच्छे से एक बार मिला लेंगे। और अभी हमारा जो दाल का गैस है वो बंद ही है और ये आप देख सकते हैं अच्छे से पक चुका है। और ये जो हमने आलू निकाल के रखे थे इसे हम इस तरह से टुकड़ों में काट लेंगे। तो आप चाहे तो इस तरह से भी काट सकते हैं या हाथों से भी मसल कर सब्जी में डाल सकते हैं, पर इस तरह से मैं इसके टुकड़े कर रही हूँ। जैसे चाहे आप टुकड़े कर सकते हैं इसके। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आलू भी मैंने इस तरह से टुकड़ों में काट लिए है। अब कढ़ाई के अंदर डाल दूँगी और डालने के बाद अच्छे से इसे हम मिला लेंगे। तो आप देख सकते हैं एक ही साथ आपके काफ़ी सारे काम हो जाएंगे इस तरह से। आलू की सब्ज़ी के साथ आपका तड़का भी तैयार हो गया दाल के लिए। और यहाँ पर आप देख सकते हैं अच्छे से मिलाने के बाद थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने धनिया भी डाल दिया है और अच्छे से एक बार मिला भी लिया है। तो लीजिए तैयार है एकदम मज़ेदार सुपर टेस्टी हमारी ये सब्ज़ी। तो अब हम आ जाते हैं दाल के ऊपर। तो इतनी देर हमारा दाल का गैस बंद था, तो अब हम गैस को जला लेंगे। और अब इसके अंदर मैं डालूंगी 2 चम्मच जितने धनिया के पत्ते और इसी के साथ इसमें मैं डालूंगी आधी चम्मच नमक और एक चौथाई चम्मच जितना लाल मिर्च पाउडर और अच्छे से मिलाएंगे। नमक हमने दाल को पकाते वक्त भी डाला था, तो आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। तो चलाते हुए इसे 3 से 4 मिनट तक पकाएंगे। तो जब तक ये पक रहा है मैंने यहाँ पर सलाद ले लिया। सलाद में मैंने टमाटर, गाजर, प्याज और नींबू लिया है। आप ककड़ी भी ले सकते हैं, चुकंदर भी ले सकते हैं, जो आपको पसंद है आप वो सलाद ले सकते हैं। मैंने इसे तैयार करके रख दिया काट कर। और यहाँ पर आप देख सकते हैं 3 से 4 मिनट हो चुके हैं और हमारी जो दाल है वो पककर तैयार है। तो अब हम गैस को बंद कर लेंगे और इसे साइड में रख देंगे। और अब हम बनाएंगे एकदम झटपट वाला रायता। तो उसके लिए मैंने एक बाउल ले लिया है, इसके अंदर मैं डालूंगी 1 कप दही और अच्छे से इसे हम इस तरह से फेंट लेंगे। तो यहाँ पर आप घर की भी इस्तेमाल कर सकते हैं दही और मार्केट की भी। अच्छे से फेंटने के बाद एक चौथाई चम्मच नमक, एक चौथाई चम्मच भुना हुआ ज़ीरा पाउडर और एक चौथाई चम्मच काली मिर्ची पाउडर। अच्छे से सारी चीज़ों को हम मिला लेंगे। और मिलाने के बाद मैंने यहाँ पर लिया है ये बूंदी। तो ये करीब मैंने 3 से 4 चम्मच जितनी ली है, आप देख सकते हैं मार्केट में आपको आसानी से ये मिल जाएगी। थोड़ा सा पानी डालेंगे और अच्छे से इसे इस तरह से मिला लेंगे। इसे हमें भिगो के नहीं रखना है। ये जब हम रायता खाएं तो थोड़ी सी क्रंची लगे, इसलिए हम क्या करेंगे तुरंत ही पानी में से डालकर मिलाकर इसे हम निकाल लेंगे और ये दही में डाल देंगे। तो आप देख सकते हैं मैं इस तरह से सारी बूंदी डाल दी। और यहाँ पर मैंने ली थी एक बारीक कटी हुई हरी मिर्ची, ये भी डाल देंगे। थोड़ा सा धनिया के पत्ते डाल देंगे और अच्छे से एक बार इसे हम मिला लेंगे। तो लीजिए हमारा एकदम सुपर टेस्टी ये बूंदी का रायता बनकर भी तैयार है। और अब हम एक पापड़ को भी सेक लेते हैं। आप इसे तवे पर भी सेक सकते हैं, इस तरह से गैस पर भी सेक सकते हैं। और ये जो मेरे पापड़ है ये उड़द दाल के पापड़ है, मैंने ये घर पर बनाए थे। इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी।
तो लीजिए, हमारा ये पापड़ भी सिक कर तैयार है। तो हमारी सारी चीज़ें तैयार है। अब हम थाली परोसना शुरू करते हैं। तो उसके लिए मैंने एक थाली ले ली है और ये मैंने बाउल में चावल डाल के रखे थे। देखिए इस तरह से चम्मच की मदद से थोड़ा थोड़ा दबा लेंगे।
अब हम क्या करेंगे?
आज ये चावलों को मैं ये डीमोल्ड करने वाली हूँ। इससे हमारी जो थाली है राइस की वो काफ़ी मज़ेदार लगती है, खाने में भी मज़ा आता है। तो देखिए मैंने थोड़ा थोड़ा दबा लिया। अब ये पूरा बाउल है, इसे हम ये थाली के ऊपर उल्टा कर लेंगे और थोड़ा सा टैप टैप कर लेंगे और ये बाउल को इस तरह से उठा लेंगे। देखिए कितनी बढ़िया लग रही है। इसी के साथ जो हमारी दाल थी ये भी मैं रख दूँगी। तो लीजिए दाल भी रख दी है। अब जो हमने सब्जी बनाई थी वो रखेंगे। तो थोड़ा इस तरह से मैं थाली को कर ले रही हूँ। तो अब हम ये जो हमारी आलू की एकदम झटपट वाली सब्जी है ये भी मैं परोस लूँगी थाली में। तो लीजिए यहाँ पर मैंने ये थाली में आलू की सब्ज़ी भी परोस ली है और इसी के साथ मैं रख रही हूँ एकदम सुपर टेस्टी ये रायता। इसके ऊपर मैं थोड़ी सी बूंदी डाल रही हूँ और हल्का सा लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ, जिससे हमारी ये रायता और भी टेस्टी लगेगा। और अब हम तैयार किया हुआ सैलेड रख देंगे। सैलेड में जैसे मैंने आपको बताया, आप कोई भी चुकंदर भी रख सकते हैं, काकड़ी भी रख सकते हैं, जो आपको पसंद हो आप वो रख सकते हैं। तो इस तरह से मैंने ये सलाद भी रख दिया है। और अब जो हमने वो पापड़ सेक के रखा था ये भी इस तरह से रख देंगे। तो तो लीजिए तैयार है एकदम झटपट से बनने वाली ये राइस थाली। जैसे कि मैंने आपको बताया कि आप सिर्फ़ और सिर्फ इसे 30 मिनट में बनाकर तैयार करेंगे और जो भी टिप्स एंड ट्रिक्स बताइए उसे ज़रूर फॉलो कीजिएगा। काफ़ी टेस्टी ये थाली एकदम सिंपल तरीके से बनाई जाती है, जो घर पे पड़े मसालों से बनकर तैयार हो जाएगी। तो बनाइए और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको ये थाली की रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलती हूँ। Thank you for watching.